Hi there, you're welcome to my channel. Today you're gonna learn winter vocabulary. So are you ready? देखिए, ठंड को हम अंग्रेजी में कहते हैं कोल्ड। बहुत ज़्यादा ठंड होना, यानी कि इतनी ठंड जितनी कि होनी नहीं चाहिए थी। बहुत ज़्यादा ठंड को हम अंग्रेजी में कहते हैं टू कोल्ड। टू कोल्ड। कभी-कभी क्या होता है कि मौसम में इतनी ज़्यादा ठंड हो जाती है कि जैसे हम कहते हैं कि भाई आज तो गलन हो रही है, यानी इतनी ठंड ज़्यादा हो रही है कि यदि मैं बाहर निकला तो शरीर गल ना जाए, इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है। गलन होना अंग्रेजी में होती है बाइटिंग कोल्ड। बाइटिंग कोल्ड। ओस को हम अंग्रेजी में कहते हैं ड्यू। ओस कहलाती है ड्यू। कोहरा को हम अंग्रेजी में कहते हैं फॉग। फॉग। कभी-कभी क्या होता है कि धुएं के साथ-साथ कोहरा भी हो जाता है, यानी कोहरा हो रहा है और धुंध भी छाई हुई है, तो इस मौसम को हम कहते हैं, यानी धुंध को हम कहते हैं स्मॉग। स्मॉग। बर्फ़ गिरना होता है स्नो। बर्फ़ गिरना अंग्रेजी में कहलाता है स्नो। कभी-कभी क्या होता है, ठंड ज़्यादा बढ़ जाती है तो शीत लहर चलने लगती है। शीत लहर को अंग्रेजी में बोलेंगे कोल्ड वेव। Cold wave. आपने देखा होगा सर्दी में कभी-कभी क्या होता है कि हमारे होठ फट जाते हैं। फटे होठ को हम अंग्रेजी में बोलेंगे चैप्ड लिप्स। चैप्ड लिप्स। तो ठंड से बचने के लिए गांव में लोग क्या करते हैं कि आग जलाते हैं। आग जलाना अंग्रेजी में होता है सेट फायर। सेट फायर। हाथ सेकना आग पर या आग तापना, हाथ गर्म करना, इसको अंग्रेजी में कहते हैं bask by the fire. Bask by the fire. धूप सेकना यानी कि धूप में बैठना अंग्रेजी में कहलाता है bask in sun. Bask in sun. तो आज हमने सीखा Winter Related English vocabulary. तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.